Hello दोस्तों, स्वागत है आपका Reena Real Life में। और कैसे हैं आप सब? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ अपने पूरे परिवार के साथ। तो आज है फ्रेंड थर्टी फर्स्ट, मतलब इकतीस दिसंबर है। आज दो हज़ार बाईस का आखिरी दिन है। तो आज मैंने सुबह सुबह ब्लॉग स्टार्ट किया है। तो यहाँ आप देख सकते हैं धान की काफ़ी सारी बोरियाँ हैं, पूरा घर धान से भरा हुआ है हमारा फ़िलहाल। तो मैं चाह रही हूँ कि थोड़ा सा इसको हटा दूँ, मतलब एक साइड कर दूँ तो थोड़ा सा जगह बन जाए, क्योंकि गोलू भी पढ़ने के लिए बैठता है या फिर और भी कुछ काम होता है तो हमारा जगह नहीं बचता है। पूरा घर इसी तरह से धान से भरा हुआ है। तो बस एक एक बोरियों को मैं हटाती जा रही हूँ, मतलब घसीट के ले जा रही हूँ। वैसे उठाने की ताकत तो मुझ में है नहीं इतनी ज़्यादा, मतलब बड़ी बड़ी बोरियों को। तो बस जैसा हो रहा है मैं खुद कर रही हूँ। और ये सुबह सुबह का टाइम है, लगभग अभी साढ़े सात बजे होंगे और ठंड काफ़ी है हमारे यहाँ इस टाइम पे, और बहुत ही ज़्यादा मतलब ठंड बढ़ी हुई है। तो फिर भी काम तो करना पड़ेगा चाहे जितनी भी ठंड हो। तो ये देखिए मैंने इतना सारा काम अभी किया है, मतलब इतना सारा बोरियां खाली की है। तो सारे घर को एक साथ क्लियर करना मुश्किल है, क्योंकि सारे घरों में यही हाल है हमारा, लगभग सारे रूम में यही हाल है। तो बस आज इतना ही करती हूँ, मतलब थोड़ा जगह मैंने बना दिया है ताकि यहाँ पे कोई उठ बैठ सके या फिर कुछ कर सके। बस यहाँ पे तो इतना ही था कि थोड़ा सा रास्ता आने जाने के लिए सिर्फ बाकी था और बाकी का सारा भरा हुआ था। तो फ़िलहाल मैंने इतना कर दिया है। और जो भी धान यहाँ पे है, आ, मतलब जो बोरियों से जो धान गिरा हुआ है उसको मैं समेट के बोरियों के नीचे ही डाल दे रही हूँ। इसको बाद में साफ़ किया जाएगा जब सारा धान यहाँ का खाली होगा। तो फ़िलहाल तो खाली होने वाला नहीं है, तो इन सबों को खाली होने में टाइम लगेगा अभी बहुत ज़्यादा। तो फ़िलहाल इतना ही रखते हैं, बढ़ते हैं आगे की काम की तरफ। तो आगे का काम है हमारा, आज मैंने ये जो है हमारा मिट्टी का चूल्हा जो आम पेड़ के नीचे है, वहाँ पर आज मैं खाना बनाने बनाने की सोच रही हूँ। तो चावल दाल मैंने गैस पर चढ़ा दिया है और यहाँ पर सब्ज़ी बनाऊँगी। तो सबसे पहले यहाँ पर सारा सामान ला के रखना पड़ता है, वो भी खुला जगह है इसलिए ढक के रखना पड़ता है। तो मैं सारा मसाला वगैरह, तेल जितना भी है, प्याज, जो भी मुझे ज़रूरत पड़ेगा बनाने में, वो सारा चीज़ मैं यहाँ पे ला के रख रही हूँ पहले, उसके बाद बनाऊँगी। और यहाँ पे धूप अच्छी आती है इसलिए यहाँ पे खाना बनाने में अच्छा लगता है, मतलब मज़ा आता है खाना बनाने में यहाँ पे। तो आग जल गई है और कढ़ाई मैंने चढ़ा दिया है और सारा सामान रेडी है मेरा अभी यहाँ पे। और फटाफट से मैं यहाँ पे सब्ज़ी बना लूँगी, उसके बाद हमारा दोपहर का खाना रेडी हो जाएगा। और अभी टाइम है लगभग साढ़े ग्यारह बजे हैं अभी। तो सब कुछ लगभग सभी सही टाइम पे चल रहा है, कुछ भी ऊपर नीचे अभी तक नहीं हुआ है और बस चल रहा है इसी तरह से। तो अब हमारी सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई है। ये मैं इस तरह से बनाऊंगी, थोड़ा सा इसमें रस्सा रहेगा ताकि सबको पसंद आए, सबको हमारे घर में यही पसंद है। तो सब्ज़ी बनने के बाद हमने खाना वगैरह खा लिया था। उसके बाद ये शाम का सूट है और यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे प्याज लहसुन लेके बैठे हुए हैं और काटने वगैरह के लिए। तो बीच में मैंने इन्हें चाय दे दिया था, तो चाय पी रहे हैं और कभी अभी काम रुका हुआ है। और हम लोग तैयारी कर रहे हैं कल पिकनिक पर जाने के लिए, मतलब नेक्स्ट डे हम लोग पिकनिक पे जाने के लिए। तो ये दो बैग्स में हमने रख लिया है कुछ सामान जो ज़रूरत पड़ेगा वहाँ पर हमें, जो भी है हमारा खाने पीने का सामान है, पानी की बोतल वगैरह है जो हम फिल करके कल ले जाने वाले हैं। और यहाँ पे देखिए ये गोलू आ गया है और ये बदमाशी करना शुरू कर दिया है। और चाय पीने के बाद काम पे लग गए हैं, प्याज वगैरह काट रहे हैं और साथ में रो भी रहे हैं। तो मैं इन्हें रुला रही हूँ, मज़ा आ रहा है। तो ये देखिए काम कर रहे हैं, अच्छे लगते हैं काम करते हुए। और ये है हमारा किचन। देखिए किचन में मैंने चाय बनाया था अभी, और रात का खाना अभी बना नहीं है, रात का खाना मैं बनाऊंगी। बस रोटी बनाना है और गोभी आलू की सब्ज़ी बनानी है हमें अभी। और सारे, सारा कुछ रेडी हो गया है, मतलब सब्ज़ी वगैरह मैंने काट के रखा है और आटा लगा के रखा है, बस सब्ज़ी बनाना है, रोटी बनाना है, उसके बाद रात का खाना हमारा होगा। तो ये देखिए ये सब, आप ये देखिए गोलू भी आ गया है काम करने के लिए यहाँ पर। और करने का तो कुछ भी नहीं है, बस एक आध लहसुन छील रहा है, पर हाँ ये कि काम कर रहा है वो भी हमारे जो भी है मतलब थोड़ा बहुत।
तो फ्रेंड्स, आज का ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय। अपना ख्याल रखिएगा। आप सबों को आने वाले नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। नए साल में सब कुछ अच्छा हो, सब बढ़िया हो और सब खुश रहें, बस हम यही चाहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय और अपना ख्याल रखिएगा।